हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई इंफराटेक यूट्यूब चैनल इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले तुम्हें आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं जिया है तो वीडियो के नीचे रैड कलर का सबस्क्राइब बटन दिया हुआ है उसे क्लिक करके पहले तो सबस्क्राइब कर ले जिससे कि मैं कोई वीडियो न्यू वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा वैल वाला बटन दबाने के बाद जिस सबस्क्राइब बटने के वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो के सुरू करते हैं अधने हुआ को इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं और डी के नई का लाँच के बारे में और डी ने आज अपना Q3SVU का पेट्रॉल मॉडल लाँच गर दिया हैं इससे पहले य Q3 का यह पैट्रॉल मॉडल इसलिए खास है क्योंकि Q-Series में यह पहला पैट्रॉल मॉडल है इस चोटी पैट्रॉल SUV की कीमत 32.2 लाख रुपे रखी गई है यह कीमत एक्सूरूम डहली है इससे पहले सीरीज में कभी पैट्रॉल इंजन उतारा ही नहीं गया आपको बता दें कि और डी का साम 27 का अब तक का यह चौथा लाउंच है इससे पहले A4, और डी A4, डीजल, A3, कैब्रियूलेट और Q3 SUV को पहले ही उतारा जा चुका है यह पैट्रॉल इंजन इस सीरीज में वहले ही नया और पहला है लेकिन इस इंजन की पर्फॉर्मेंस A3, कैब्रियूलेट में देखी जा चुका है इस कार में लगा 1.4 लीटर T-FSI, तर्बो चार्जड अट्रॉल इंजन 150 PS की पावर के साथ 250 Nm का ट्रॉक जनरेट करता है यह एक FWD यानि Front Wheel Drive SUV है जिसे 6-speed S-Tronic Transmission से जोड़ा गया है माइलेज 16.9 km पर लीटर का बताया जा रहा है जबकि 0-100 की speed तक यह इंजन सिर्फ only 8.9 सेकेंड में पहुचता है लुक और केबिन का नजारा देखें है तो यहां कोई नयापन नहीं देखेगा LED Headlights के साथ Signature LED DRLS यानि Daytime Running Lights 17 इंच के Alloy Wheel पेरा Panoramic Sunroof आपको बाहर के तरफ दिखाई देखेंगे Cabin में Leather Appohastry LED Interior Lights Dual Zone Climate Control Hill Start Hill Descent Assist और Colored Driver Information Display और Voice Recognization और Cruise Control और Sixth Airbag यहां आपको मिलेंगे यह Intervail की बात चल जाई है आपको बता दें कि Q3 का Petrol Model इस सीरीज की सबसे सस्ती कार है इस सीरीज में 2.0 लीटर TDI Front Wheel Drive और 2.0 TDI Quadro भी अपलब्द हैं जिनकी कीमत respectively 34.2 लेक और 37.2 लेक हैं डौनों कीमतें दिल्ली एक्सोरूम की हैं अगले महिने भी और अडी एक और लॉंच करने जा रही है और जो लॉंच है और डी का अगले महिने वह हो सकता है और डी A3 सेडान का हो जो की 6 अप्रैल को लॉंच हो सकती है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर आप फिचर में इस वी टाइब की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और जादा से जादा लोगों में शेयर कीजिए और अगेन मैं फिर कह रहा हूँ कि आप हमारे और आपके शैनल को सब्सक्राइब कीजिए ल सब्सक्राइब एस जास दिए ज